नमस्कार दोस्तों, मैं हूं यूसुफ अली, आप देख रहे हैं SaifNewsLive. आइए देखते हैं आज की खास खबर। बैंक रिकवरी एजेंट के सताए 26 वर्षीय युवक ने की आत्महत्या। स्कूटी के साठ हजार का कर्ज नहीं चुका पाने के चलते उठाया कदम। नालासोपारा तुलिंज परिसर से सामने आई धक्कादायक घटना। राहुल बाबूराव सकपाल है मृतक युवक का नाम। बकाया हफ्ते भरने बैंक के रिकवरी एजेंट कर रहे थे तकादा, जिसके कारण डिप्रेशन के चलते युवक ने उठाया कदम। बैंक को पैसा लौटाने मृतक ने अपने मित्र से भी लिए थे चौहत्तर हजार रुपए। सुसाइड नोट में लिखी सब हकीकत।
नाला सोपारा अंतर्गत एक 26 वर्षीय युवक ने लोन पर खरीदी गई स्कूटी के हफ्ते न भर पाने के चलते आत्महत्या किए जाने की धक्कादायक घटना सामने आई है। प्राप्त जानकारी के अनुसार राहुल बाबूराव सकपाल नामक युवक, जिसकी मां जो कि पिछले दो साल से लापता है, वही पिता का निधन हो चुका है। इस कारण नालासोपारा तुलिंज अंतर्गत अकेला ही रहता था और मृतक राहुल नाटक में छोटा मोटा काम करता था। साथ ही समाचार पत्र बिक्री के लिए कूपन स्कीम का काम भी करता था। काम पर जाने हेतु राहुल ने साठ हजार के कर्ज पर एक स्कूटी ली थी, जिसके बाद कोरोना के चलते छाई बेरोजगारी के कारण स्कूटी के हफ्ते नहीं भर पाया, जिसके बाद बैंक के रिकवरी एजेंट द्वारा लगातार बकाया राशि भरने का तगादा बल्कि दबाव बनाया गया, जिससे मृतक राहुल परेशान हो उठा। बैंक का पैसा लौटाने के लिए राहुल ने अपने एक मित्र से चौहत्तर हजार रुपये भी लिए, लेकिन असमंजस के चलते डिप्रेशन का शिकार हो गया और अचानक से अपने निवास स्थान पर खुद को गले में फांसी लगाकर आत्महत्या कर दी। आत्महत्या किए जाने से पूर्व मृतक ने एक सुसाइड नोट द्वारा सब हकीकत बयान की। घटना की जानकारी मिलने पर पुलिस ने शव कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम हेतु भेजते हुए आकस्मिक मृत्यु का मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी। Bureau report, Saif news live. हमारे चैनल SaifNewsLive पे अपने व्यापार एवं सेवा से संबंधित विज्ञापन हेतु mobile number seven three eight five nine five two seven eight six अथवा seven seven three eight two six seven seven eight six पर संपर्क करें।